दोस्तों, मैं अल्पना सुरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपके साथ भकुरी मछली की रेसिपी शेयर करूंगी। दोस्तों, ये रेसिपी बहुत ही आसान है बनाना और बहुत ही झटपट बन जाती है। तो दोस्तों, आज आपको बहुत ही कम चीज़ों से और बहुत टेस्टी machli बनाना बताऊंगी। यहाँ पर मैंने लिया तीन पाव bhakur machli। तो यहाँ पर मैंने इसे साफ़ करके ले लिया है। तो दोस्तों, इसको साफ़ करने का तरीका आपके साथ पहले शेयर किया। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी तो ऊपर दिए बटन पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो आप देख सकते हैं। तो इसमें मैंने डाला आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी का पाउडर। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच से कम नमक। तो अब हम क्या करेंगे, इन मसालों को डालने के बाद चलते हैं कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। तेल थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगे क्योंकि मछलियों को हमें फ्राई करना है। तो तेल इधर जैसे हम डाल देंगे गर्म होने लगेगा, वैसे हम क्या करेंगे, जो machli में मसाले डाले हैं उसमें कुछ और मसाला डाल के इसे अच्छे से मिला लेते हैं। तब इसमें हम डाल देंगे दोस्तों थोड़ा सा हम अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट। इन सबको हम अच्छे से मिला लेते हैं। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे दिए लाल रंग के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप ना भूलिएगा। तो मसालों को दोस्तों मैंने बहुत ही अच्छे से मिला लिया है। चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो कढ़ाई में हम एक एक मछली उठा के डालेंगे ऐसे ही समूच। गैस की आंच मीडियम कर देंगे अब इस समय। तो कढ़ाई में जितनी machli आएगी दोस्तों उतनी डाल देंगे हम। दोस्तों, मछलियों को हमें पूरा कड़क फ्राई करना है और अच्छे से फ्राई करना है क्योंकि कड़क फ्राई रहती है तो ज़्यादा स्वाद आता है। तो जैसे एक तरफ ये फ्राई हो जाएगा वैसे हम इसे पलट देंगे दूसरी तरफ। तो ये देखिए एक तरफ बहुत ही अच्छे से कड़क फ्राई हुई है। इसी तरह हम दूसरी तरफ भी फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, वैसे तो मैंने बहुत अलग-अलग तरीके के machli आपके साथ बनाने का शेयर किया है कि आप किस तरह से अलग-अलग machli बना सकते हैं। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए बटन पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो देख सकते हैं। तो ये देखिए दोनों तरफ ही अच्छे से कड़क फ्राई हो गया है। अब इसे हम कढ़ाई से बाहर कर लेते हैं। तेल अच्छे से छान देंगे तो थरिया में रख लेंगे। तो इसी तरह से दोस्तों दो बची machli है वो हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसी तरह से हमें कड़क पूरी फ्राई करनी और तेल में ही हमें मछलियों को रखना है, मतलब बाहर नहीं रहेगी, नहीं तो चपक जाती है कढ़ाई में। तो इस बात का आपको ध्यान भी रखना है। उसके बाद इधर machli फ्राई हो रही है, मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें चाहिए लहसुन। लहसुन थोड़ा ज़्यादा लेंगे क्योंकि machli में लहसुन ज़्यादा लगता है। अदरक लेंगे और दो मीडियम साइज़ के प्याज, इन सब का बारीक पेस्ट बना लेते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें गरम मसाला चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने मिक्स गरम मसाला लिया है। इसको भी हम पूरा महीन से पीस लेंगे क्योंकि गरम मसाला आप तुरंत पीसे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो यहाँ पे देखिए machli अच्छे से दोनों तरफ फ्राई हो गई है। इसे हम कढ़ाई से बाहर कर लेंगे। तो कढ़ाई में अच्छे से चपक गई है दोस्तों, आप देख सकते हैं, इसे हम निकाल लेंगे।
तो इसे निकाल के हम थरिया में रख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारी मछली वैसे एक एक करके फ्राई कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे सारी मछलियाँ फ्राई हो गई हैं। इसमें डालेंगे एक बड़े साइज़ के प्याज बारीक काट के तड़के में। जो तेल बचा था उसमें मैंने तड़का डाल दिया है। इसे लाल होने तक अच्छे से भूनेंगे। तड़का जैसे अच्छे से लाल हो जाएगा वैसे हमने जो पेस्ट बनाया था वो ऐड कर देते हैं। इसे भी अच्छे से हम भूनेंगे क्योंकि अदरक, लहसुन और प्याज को हमें बहुत ही अच्छे से सुनहरा होने तक भूनना है। उससे क्या होता है दोस्तों, अच्छा सा स्वाद आ जाता है। तो जैसे हल्का सा भून जाएगा, अब इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले। तो आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच तीखी लाल मिर्च, अब डालेंगे एक चम्मच नमक के स्वाद अनुसार, एक चम्मच धनिया का पाउडर, अब डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अब हम थोड़ा सा पानी डाल के इन सब मसालों को अच्छे से भूनेंगे। तो दोस्तों मसालों को भूनना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आप देख सकते थे प्याज, अदरक और लहसुन बहुत अच्छे से भुन गया था। अब इस सूखे मसालों को भी अच्छे से भून लेंगे। जैसे मसाला अच्छे से भून जाएगा वैसे इसमें हम पानी डालेंगे, क्योंकि मछली को हमें वैसे बाद में डालना है, तो इसलिए मसालों को अच्छे से पका के फिर पानी ऐड करेंगे। तो मसाला अच्छे से जैसे हो जाएगा वैसे इसमें हम पानी डाल देंगे जितनी की हमें पानी की ज़रूरत है। आप पानी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पर मैंने तीन बड़े गिलास पानी डाला है। तो अच्छे से मिला देते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों करी थोड़ी सी अभी ठीक है, तो इसमें हम भी गरम मसाला ऐड कर देते हैं। फिर थोड़ा सा पानी डाल देंगे हल्का सा, तो मिला देते हैं अच्छे से। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिला दी हूँ, आप देख सकते हैं इतना पतला करी है। तो अब इसे हम ढक देंगे तीन मिनट के लिए, जैसे कि ये बहुत ही अच्छे से पक जाए। तो तीन मिनट हो गया दोस्तों, अब खोलेंगे इसे हम। तो आप देख सकते हैं करी कितने अच्छे से उबल रही है। ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से पक गया दोस्तों। अब इसी टाइम पे हम मछली डाल देंगे, जैसे कि मछली भी इसके साथ पक जाए, उस मछली का स्वाद करी में बहुत ही अच्छे से आ जाए। तो दो मिनट पहले ही मछली को डाल के फिर हम पकाएंगे दो मिनट और इसे। तो सारी मछली यहाँ पे मैंने डाल दिया है। अब इसे हम इस तरह से अच्छे से मिला देते हैं। मिलाने के बाद दोस्तों इसे हम फिर दो मिनट और ढक के पकाएंगे, जिससे मछली का स्वाद अच्छे से आ जाए। दो मिनट हो गए दोस्तों, अब इसे खोलेंगे हम। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मछली बहुत ही अच्छे से पक गई है, देखने से ही पता चल रही है। तो ये देखिए करीब इसका कितना ठीक हो गया है। अब हम गैस की आंच बंद कर देंगे, ठंडा होने के बाद इसे सर्व करेंगे। तो दोस्तों ये रहा हमारा सिंपल सी मछली की रेसिपी तैयार है। तो दोस्तों ये रोटी चावल से खाने के लिए तैयार है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में आप ज़रूर बताना।